चलिए अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक्साइज 1.2 टोटल सेवन क्वेस्टिन से इसके अंदर ठीक है और अभी जो मैंने आपको थोड़े बहुत बेसिक्स बताया थे नंबर रेप्रेजेंटेशन बताया था और दो रेशन नंबस के वेज में कुछ फिक संख्या में यहां से और नंबर यहां से यहां से दूसरा होगी वन टू हर छून नंबर की कितने पार्ट सकतने चार्थ तो हमने randomly एक-एक सेंट्रिमेटर पर एक पार्ट, दो पार्ट, तीर पार्ट, चार पार्ट, वन, फिर one, two, three, four, two, one, two, three, four, three, four, ऐसे कर सकते हैं. समझ में आगे का नहीं किया चलिए लगा दिया अब क्या चाहिए इसको बताओ जो पहला पार्ट है देखो यह चार टुकड़े करने अपने को तो चार टुकड़ में से यह अगर यहां से आता की दूरी 1 है तो एक पार्ट कितना होगे 1 by 4 तो यह जो नीचे होता है इसका रे तो यहां लगा देंगे मार्क 7 by 4 क्लियर कैसे पता लगए कि कितने होल नंबर लगाने तो इसको डिवाइड कर देख लेंगे इसको डिवाइड कर तो टू से कमन्स राएगा क्योंकि 4 टू जा 8 होता है तो टू से रीचे नीचे आएगा तो जस्ट हम टू तक लगा सकते है ठीक है मान लेजी मेरा होता 15 by 2 होता सपोस ठीक है तो अब मैं इसको कैसे करता है तो का टेवल बोनो 2 7 जा 14 और भी बड़ा है तो 2 8 जा 6 अगला लेलना फाल्तू लेलना तो इसमें 8 तो ऐसा 0 1 2 कहां तो जाते हम 8 तक जाते हैं समझ भी आगया कि नहीं क्या तो हम क्या ऐसे घ shapes कर सकते हैं तो एक क्लेइन करके पहला रहा दूसरा माइनस का है 5 x 6 माइनस का तो हम 0 राइट साइट में ले लेंगे और लेफट साइड में नंबर प्रोगर्स करेंगे ठीक है हर एक हो लमबर इंटिजर को हमको क्या करना है 6 खरना है तो हम क्या करेंगे 0 से कौट करके 6 लगा देंगे फिर माइस ओर चैपाइट मांस तो और ज़ए पाइस तिर नहीं पर सबसें गदिया को आख एक तो बोलते हैं तो वंच से कम आता ही है तो बैंदर या जाएगा ठीक है तो जेरो चली फोट पर फइला है सिक्स बाइस में conservatives हो फिर 6 में से 1 लेकिन सब में माइस लग जाएगा को कि लेट साइड में तो यह था हमारा कैसे का नंबर राइन रोड यहां पर जाएगा सारे लिखा हुआ है नीचे के लिखा हुआ है 11 तो टूटल हम को 11 पार्ट्स मार्क करके और फिर हम क्या लगाएंगे माइनस वन समझ जाए गया हर एक इंटीजर तक माइनस वन माइनस टू के गैप में 11 हिस्से होंगे ठीक है चलिए तो और इन सब करेंगे एलेवन वंजा 11 से भी छोटा है तो एक एक में काम चल जाएगा हमारा ठीक है 11 यहां से 3 4 11 11 सबके साथ माइस नगा देगे माइनस सब लाइनस टू और 11 13 11 एंड सो ओन अब हम को इस में से तीन नूड आज़ा माइनस डूबर का पार्ट आएगा तो नबर काट इससे प्रकार आठ जएगा यह निशान लगा देगी माइस 9 by 11 निशान लगा देंगे यह हो गया हमारा क्या किस प्रकार से राशनल नंबर को प्रेजन करने नम्बर लाइन पर अगला मारा राइट फाइव रैश्टनल नंबर जो आपन में होते हैं विज्ट आर स्मॉलर देन टू जो टू से छोटे होते हैं अब मुझे बताओ नम्बर लाइन जो है उसमें टू से चोटे नंबर चू से पहले कौन से आएंगी इंटे जगं 50 भी लेसकता है तो पहले तो हम इंटेजे ढूंड लेता है जो कि टू से छोटे है तो टू से पीछे चलेंगे उल्टी गिंती नंबर लाइन पर टू से पहले वन आता है फिस जीरो माइनस बन लगा दो तो वो रेश्ट नंबर बन गया तो यह सारके सारे रेश्ट पताया था ना बिल्कुल सेम पूसे वैसा ही हमको क्या करना है माइनस टू और फाइफ इंसर्ट टैन रेश्टनल नंबर बिट्वीन क्या पहला है माइनस टू बाइ फाइफ एड वन बाइ टू चली अंसर देख लेते हैं इसका क्या करना होता है पहले तो दिनोमटर को क्या करना होता है सेम करना होता है सबसे पहला स्टेप है क्या make the denominators equal कैसे करते है मैंने बताया था क्या करें कि बताएफ माइनस टू बाइ 5 इसको उपर निचे किस से इंटू करेंगे इसके डिनोमटर से मतलब 2 बाइ 2 और 1 बाइ 2 को किस से इंटू करेंगे इसके डिनोमटर से तो 5 बाइ 5 क्लियर है तो ऐसा करने से denominator दोनों के बराबर हो जाते हैं तो minus 2 को 2 cm क्या है तो minus 4 नीचे आएगा 10, 5 2s हा यह आएगा 5 1s हा, 5 नीचे आएगा 10, clear है? चलिए तो अब हमारे जो rational numbers है वो क्या हो गए? तो the rational numbers are now, क्या हो गए हमारे? minus 4 by 10 and क्या हो गया? 5 by 10 अब चेक करता है कि minus 4 नीचे तो से मागया minus 4 और minus 5 के बीच में gap है कि नहीं है ठीक है? हमको कितने 10 का gap चाहिए minus 4 से गिंती चालू बढ़ते है minus 4 से minus 4 छोटा है, minus 4 से फ़ल्ट की गिंती करते है minus 4 से आगे बढ़ो minus 3 minus 2, number line पर minus 4 से right side में चलना है, तो minus के संख्या कम होते जाएगी फिर 0 के बाब चालेगी multiply वाट, numerator and denominator of both, किसे निटू कर लेंगे? by 10 निकालना है, तो 11 से कर लेंगे, चलिए पहला था हमारा minus 4 by 10, दूसरा था 5 by 10 इसको भी 11 by 11 से कर लो, इसको भी 11 by 11 से कर लो क्या जाएगा, 11 4 जा, 44, minus का, इधर आएगा 110, इधर 5 जा, 55, यहाएगा 110 अब देखेंगे, इन दोनों के बीच में, देखो, बहुत सारे rational numbers निकलते हैं minus 44, 55 के दूनिया भर के निकलते हैं, तो क्या कर सकते हैं, तो therefore, the required rational numbers आर, चलो, हम एक काम करेंगे, कुछ प्लस के लिख लेते हैं, कुछ माइस के लिख लेते हैं, दस लिखने हैं हमको, चली, minus 44, जो आगे बढ़ेंगे, minus 43 upon 110, minus 42 upon 110, minus 41 upon 110, minus 40 upon 110, minus, suppose 30 लिख लेते हैं, upon 110, ठीक है, पांस तो माइस के होगे, कुछ प्लस के लिख लेते हैं, minus 40 और 55 तक की गिंती में, 1 by 110, suppose 5 by 110, पतलब इसके बीच में लिखना है काली, ठीक है, 7 by 110, 8 by 110, कितना हो गया, 1, 2, 3, 4, एक और लिख लेते हैं, suppose 12 by 110, लो जी, ठीक है, तो दुनिया बारे के निकल जाएंगे, लेकिन हमको सिरफ और सिरफ 10 लिखने हैं, clear है, तो यह था हमारा question number 4, यहां तक note कर लेंगे एक बार, चलिए, हमारा जो next question है, वो है, question number 5, again हमको 2 rational numbers के बीच में कुछ संख्या में rational numbers निकालने हैं, ठीक है का निकालने हैं, तो find 5 rational numbers between यह, इनके बीच में 5 निकालने हैं, होई तरीक है, नीचे सबसे पहला step, denominator को क्या कर लेंगे, equal कर लेंगे, तो make the denominators equal, चलिए, 2 by 3, यह लिखा है, इसके denominator से उपर ने chain 2 कर दिया, 5 by 5, क्या जाएगा, 2 by 5 is 10, 3 by 5 is 15, clear हैं यहां पर, चलिए, 4 by 5, यह लिख लिए, इसका denominator 3 है, तो 3 by 3 से उपर ने chain 2 कर दिया, क्या जाएगा, 4 3s are 12, 5 3s are 15, clear है, तो अब हमारे जो दो rest number हैं कौन से हो गए, 10 by 15, 12 by 15, यह आ गए हमारे, ठीक है, now that rest numbers become, ऐसे बन गए, अब, इसके बाद हमको क्या है, step 2 पे जाने से फिर एक चीज़ चेक करनी है, यह जो उपर, नीचे के तो बराबर हो गए, उपर के numbers हैं की बिच में gap कितना है, तो 10 or 20 की बिच में बहुतार number आगे, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 25, तो मिल जाएंगे हम से, तो step 2 पे जाने की ज़रूरत ने हैं, डाइरेक्टि एमान्स से लिख देंगे, लेकिर फिलाल यहां पर एक ही है, तो जाना पड़ेगा step 2 पे, क्या कहता है step 2, हमको जितने rest number निक जाल लें उसे एक जादा, तो 6 by 6, 6 by 6, तो कोई फरक नहीं पड़ेगा, 10 6 आ 60, 15 6 आ 90, 12 6 आ 72, 15 6 आ 90, अब हमारी जो रेशन नंबत दो बन गए, 60 by 90, 72 by 90, तो नीचे तो बराबर है 90, 90, अब 60 से 72 के बीच में काफी gap आ गया, तो हमारे खूब सार integer मिल जाएंगे, तो 60 से 72 के 90, 64 by 90, 65 by 90, ठीक है, तो यह था हमारा क्या है, फस्ट वालब पार्ट, ठीक, चलिए, इसी प्रकार से, कॉस्चे नमर फिफ्ट का सेगंड पार्ट है, माइनस 3 by 2 and 5 by 3, एक माइनस का और एक प्लस का दी है, चलो, डिनोमेटर देखेंगे, अचा, एक चीज और जरूरी है, अगर मान लिजे, माइनस कहीं पर नीचे लगाया है, तो उसको उपर शिफ्ट कर लिए ना, दो माइनस से तो कट कर लेना, समझ में आ गया, माइनस हमेशे करे, एक ही होता है, नीचे लगा देखेंगे, कितना हुझा जाएगा, माइनस 3 को, 3 से निचू किया तो एन माइनस स्क्राइब दोना नंबर चलिए अब देखें डिनामेटर नीचे बराबर होगे उपर है माइनस नाइन और टैन तो यह अब हो गए है माइनस नाइन बाइ सिक्स यह रहा अगें चेक करेंगे क्या टूपे स्टेप पूपे जान से पहले इन दोनों को इसमें गैप माइनस ना उन टू टू थ्मार नाइन तक चलिए बहुत सारे नमबर में बलेके हमको सिर्फ पांच चाहिए तो स्टेप टू पे जाने की जरूतली नहीं घैप है ना वहां गए नहीं था तो स्टेप टू पर गये gap है फिले सी, तो no need for step 2, समझ मैं आ गया, required rest number directly देंगे, चलो, minus 9 से आगे बढ़ेंगे, बड़ा number, तो minus 9 से बड़ा number 0 की तरफ जाएंगे, तो minus 8 आता है, ठीक है ना, minus 8 by 6, minus 7 by 6, minus 5 by 6, 3 तो मैंने minus के लिए लिए, वो कुछ plus की भी ले लेते हैं, तो 1 से लेकर 10 के बीच में number, मतलब 9 तक ही लेना है, तो 3 by 6, 4 by 6, 5 by 6, 6 by 6, 7 by 6, 9 by 6 तक बी ले लो, तो हमको शिरफ कितने लिखने थे, 1, 2, 3, 4, 5 लिखने थे, 5 लिखने थे, 5 लिखने थे, clear हैं, चलिए, इसका जो third part है, उसमें हमको again 5 लिखने निकाले, 1 by 4 and 1 by 2, कर सकते हैं यह, और यह मैं examples में बताया था, इससे पहले भी, ठीक है, so this, we have already done in the examples, again वोई इसका denominator कोल कर लेंगे, और फिर जरूद पढ़ क्यों step 2 करेंगे, ठीक हैं, हम कर चुके हैं, तो दुबारा इसको repeat करने की जरूद 9, ठीक है, so यह था हमारा question number 5, clear, चली, अगला हम question number 6 करते हैं, थोड़ देर पहले हमने ऐसा ही question किया था, question number 6, क्या है, वो देख लेते हैं पढ़ बार, क्या कहता question number 6, हमको 5 rational number से बताने हैं, किस से बड़े, minus 2 से बड़े बताने हैं, ठीक है कि नहीं कहते हैं, यह है question number 6, write 5 rational numbers, greater than या more than, what, minus 2, चली, अब मुझे बताओ, minus 2 से बड़े integer लिखे लोग पहले, minus 2 से बड़े right side वे चलना है, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, कुछ भी रिखे सकता हैं, ठीक है, तो हम लिखे लेगे सबसे पहले क्या, integers, integers greater than minus 2 r, क्या हो जाएंगे, बताएंगे, minus 1, 0, 1, 2, 3, and so on, हमको 5 से यह तो 5 लिखे लिए, ठीक है, therefore, the rational numbers greater than minus 2 r, क्या हो जाएंगे, minus 1 by 1, 0 by 1, 1 by 1, 2 by 1, 3 by 1, and so on, समझ में आगया, हम और भी ले सकते, दुनिया बढ़के, ठीक है, प्लस के सारे नमबर लिखो, गिंती लिखो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, वो सारे minus 2 से बड़े ही हो गए, clear है, तो यह था हमारा question number 6, question number 7, already हम कर चुके, इस प्रकार का question, क्या है, बताओ, हमको दो numbers दिये हुए, 3 by 5, and 3 by 4, उसके बीच में 10 rational numbers निकालने हैं, find, how many, 10 rational numbers between, कौन से दो numbers हैं, 3 by 5, and 3 by 4, 3 by 5, and 3 by 4, ठीक है, चली, again, वही steps आएंगे हमारे, इसको हम रब कर देते हैं, इसको रब कर देते हैं, चली, सबसे पहले स्टाब बताएंगे, denominator को क्या करना है, equal करना है, तो बताए, 3 by 5, 5, इसको किस इंटू कर देंगे, इसके denominator से उपर निचे, 4 by 4, और यहां जाएगा, 3 by 4 को किस इंटू कर देंगे, इसके denominator से, 5 by 5, तो 3, 4's are 12, निचे आगया 20, यह आगया 3, 5's are 15, निचे आगया 20, तो now, the rational numbers become, क्या बन गए, यह हो गया 12 by 20, और वो हो गया 15 by 20, अब इनकी बीच में gap चेक कर लेंगे, 12 और 15 के बीच में ज़्यादा gap नहीं है, 12 के अगया 13, 14, बस दो ही नम्मर आ रहे है, तो मतलब हमको proceed करना है step 2 के, क्या करेंगे, बताएंगे, multiply, numerator, and denominator of both, by, चलिए, दस दिकाल लेंगे हैं हमको, तो क्या कर लेंगे, एक ज़्यादा मतलब 11, तो 12 by 20 को करना है, 11 by 11 से, 15 by 20 को करना है, 11 by 11 से, clear है, 20, 11 से, यह आएगा, देखो, 11, 2 से, 22 और 0 लगा सकते हैं, और 11, 12 से, 11, 2 से, 22 बचेगा, 2 carry, 11, 11, 12 और 13, यह आजाएगा, ठीक है, इसी प्रिकार से, यहाँ पर, same to same और जाएगा, 2, 2, 0, 11, 5 से, 55, carry 5 बचेगा, 11, 11 और 5, 16 आजाएगा, अब इन दो के बीच में देखो, बहुत गया बागे हैं, पर 132 से 165 के बीच में, हमको किबल 10 लिखना है, तो therefore, required rational numbers are, क्या हो जाएगे, बताएगे, सबसे पहला देखो, 132 से बढ़ाना है, इसको नहीं लिखना है, ठीक, 141, कितने हो गया, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, और finally 142, ठीक है, और सब के निचे के लगा देंगे, 220, 220, यह पहला हो गया, यह सेकंड हो गया, यह थर्ड हो गया, यह हो गया, 4th, यह हो गया, 5th, यह 6th, 7th, 8th, 9th, और यह 10th हो गया, समझ में आ गया, तो इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, सब के बीच में हम rational numbers निखाल सकते हैं, clear, यह हमारी exercise का last question था, hope सब को अच्छे से समझ में आ गया होगा, सब लोग नोड़ों के note कर लेंगे,